देखो बेटा, ये मॉडल टेस्ट पेपर है कक्षा बारह का यूपी बोर्ड में, ठीक है। तो देखते हैं इसमें क्या क्या है और आप देखना कि कौन सा पोर्शन सबसे ज़्यादा आया है या किस हिसाब से पेपर आया हुआ है। वही चीज़ें जो नौ प्रश्न हैं, सभी प्रश्न, कुल नौ प्रश्न हैं, सभी प्रश्न हैं, सबके सम अंक दिए गए हैं, ठीक है। प्रथम प्रश्न से आरंभ करके अंत तक करते जाइए, ठीक है। स्टार्टिंग से करना और लास्ट जो प्रश्न आता है उस पर समय नष्ट ना करें, ठीक है। अब ये देखिए लिखा है, मान लीजिए f x equal to three x द्वारा फलन एफ सच that are है, तब एफ कौन सा फलन है, ठीक है। ये एक फंक्शन दिया गया था आपको, इस जो फलन होते हैं, अगर हम लोग एक फंक्शन ले लें, ठीक है, ये थ्री एक्स है तो यहाँ पर अगर एक्स इक्वल टू आप रियल वैल्यू रखेंगे तो यहाँ पे एक रियल वैल्यू ही प्राप्त होगी, यानी किसी न किसी आपको पर्टिकुलर एक मिलता रहेगा, ठीक है। और जब कोई भी वैल्यू रखेंगे तो सबका एक अल्प अपना स्पेशल मिलेगा, चाहे आप रख के दीजिए थ्री का मल्टीपल हो रहा है बस, ठीक है। चाहे आप माइनस का रखिएगा तो भी आपको माइनस में ही फंक्शन मिलेगा, ठीक है। तो देख लीजिए कौन सा है इसमें, ठीक है, ओके ओके। एंड खा नंबर एक्स खंड तथा वाई क्या होगा, और ये साढ़े का सवाल आ गया है, ठीक है, ये भी इजी होता है। और फंक्शन ये है तो विद्यमान है, बराबर नहीं है, सतत असतत का है, ये भी फंक्शन बहुत अच्छा होता है। लिमिट सतत असतत कॉन्टिन्यूटी एंड डिसकॉन्टिन्यूटी पे है ये सवाल, ठीक है, ये भी आपने खूब अच्छे से पढ़ा हुआ है, सरल सवाल है ये भी, ठीक है। और यहाँ पे समाकलन का आ गया cos square x d x, ठीक है, ओके। कॉस स्क्वायर एक्स कैसे सॉल्व करेंगे आप लोग जानते होंगे, समाकलन है। आप कॉस स्क्वायर एक्स की क्या कर सकते हो, आप वैल्यू पुट कर सकते हो कॉस स्क्वायर एक्स की कॉस टू थीटा के हिसाब से। और सदिशों के बीच का कोण ये भी बहुत अच्छा है, लेकिन इसमें एक ही सदिश दी गई थी और दूसरा नहीं दिया गया है, तो इसमें हो सकता है मिसप्रिंट हो। दूसरा सवाल है कॉस इनवर्स का मुख्य मान ज्ञात कीजिए, माइनस रूट थ्री वैल्यू रखिए और निकल आएगा। ट्रिग्नोमेट्री का सवाल है, ठीक है, ये आव्यूह का सवाल है, ए बी बी ए ज्ञात कीजिए, बहुत इजी है, घटनाएँ हैं। और ये पी ए दिया गया है, P B by A six दिया गया, पी यूनियन बी निकालना है, वो फार्मूला लगाना है आपको, डायरेक्टली निकल आएगा, बहुत इजी ये भी है। सदस्यों के योगफल और अंततः योगफल और अंतर के अनुदिश मात्रक सदिश ज्ञात कीजिए, ये भी इजी है। ए और बी दिया गया, योगफल तो कर ही लोगे, अंतर भी निकाल सकते हो, ठीक है। असमका दिया है, असमका का सवाल है, एक्स एक वास्तविक संख्या है, बहुत ईजी है भी होता है, एक्स की वैल्यू देखना, संख्या रेखा पर निरूपण करना, ठीक है। सभी खंडों को हल कीजिए, यदि आर है, R inverse operation R inverse मान ज्ञात कीजिए, ये भी सरल होता है, इसका इन्वर्स करना है तो फाइव कोमा फोर हो जाएगा, ठीक है, हाँ इजी है। और वाई इक्वल टू टेन की पावर एक्स पावर एक्स, ठीक है, इसमें चर की पावर चर की पावर चर, इसमें लॉग लेके सॉल्व करते हैं ये सवाल को, अवकलन का है सवाल। फिर समाकलन का सवाल है, ये आंशिक भिन्न का है, ठीक है, यहाँ पे x square equal to T मान के सॉल्व कर लीजिएगा और ए और बी वाले दो पार्ट होते हैं उसमें लग जाएगा, ठीक है। एक थैले में पांच लाल गेंद, छः काली गेंद, दो यादृच्छा निकाली जाती है, उनके अलग अलग रंग होने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। दो गेंद निकालनी है, अलग अलग रंग की होनी है, ठीक है, आराम से हो जाएगा। आप फाइव सी वन करिए और प्लस सिक्स सी वन और अपॉन में छः पाँच ग्यारह, ग्यारह सी टू हो जाएगा, इजी था। यदि इतना दिया गया सत्यापित कीजिए। यूनिकनेस थ्योरम है, ये भी इजी है। और ये भी आव्यूह का सवाल है, एफ एक्स दिया गया है, संतत का परीक्षण, ये भी सतत का सतत के दो हो चुके हैं। एक्स इक्वल टू स्पर्श रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए, ये हमारा अवकलन के अनुप्रयोग का सवाल है। और ये होल क्यूब का फार्मूला है, आ, किसका हो जाएगा, one upon one plus x का होल क्यूब, ठीक है। ये भी इंटीग्रेशन आपने बहुत अच्छे से पढ़ा होगा। ये हमारा सारणिक का सवाल है, ठीक है, ये भी इजी होता है, खूब अच्छे से पढ़ा होगा। दो संख्याएं ज्ञात कीजिए, राइट खोल लेता हूँ, ठीक है, दो संख्या ज्ञात कीजिए जिनका योगफल घनों का न्यूनतम है। ये हमारा डिफ्रेंशिएट यानी अवकलन का है, अवकलन के अनुप्रयोग का। और ये इंटीग्रेशन है, एक्स इक्वल टू कुछ वैल्यू पुट कर दीजिए, सवाल इजी हो जाता है। ये भी आ, समाकलन के अनुप्रयोग का है सवाल, ई की पावर एक्स करके, ठीक है, बहुत इजी है ये भी सवाल, ये भी खूब पढ़ा है, बुक में है ये सब। ए इक्वल टू दिया है, बी के प्रक्षेप ज्ञात कीजिए, ये भी पढ़ा है आप लोगों ने। तीन छात्र किसी छात्र उत्तीर्ण होने की क्रमशः, ठीक है, प्रायिकता का सवाल है, ये भी बहुत अच्छा सवाल है, इंपॉर्टेंट है, यानी परीक्षा वाले सवाल आप लोग देख सकते हो। सिद्ध कीजिए कि प्रतिचित्रण F such that n natural number to natural number n to N और F x equals to x then x belong to N, परिभाषित कीजिए एक अंकीय और अंतःक्षेपीय, ये भी सरल है। सिद्ध कीजिए कि तिर्यक और महत्व पूछा शोध कोण, ये भी बहुत अच्छी बार पूछा गया है, ये हमारा अवकलन के अनुप्रयोग का है सवाल, अनु अवकलन के अनुप्रयोग के काफ़ी पूछे गए हैं। सिद्ध कीजिए एक दूसरे को समकोण पर काटते हैं यदि, ये भी बहुत अच्छा सवाल है बेटा, ठीक है, आप लोग कर लीजिएगा।
और समतल पर मूल बिंदु से डाले गए लंब सदिश की दिक् को जाँच ज्ञात कीजिए, ये भी सरल है, ठीक है। एक दूसरे को समकोण कर काटते हैं, ठीक है, ये भी सरल। ये सब कुछ सवाल पढ़ाए हुए हैं। मूल बिंदु से लंब इकाई दिक् को जाँच ज्ञात कीजिए, दिक् को जाँच का सवाल है, यानी कि ये हमारी सदिश के सवाल आ रहे हैं। ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, one plus ten x pi by eight log square x, ठीक है। मिसप्रिंट हुए हैं सवालों में, आप परेशान मत होइए, ये सवाल बहुत ईजी है। न्यूनतमी किरण ज्ञात कीजिए, बहुत अच्छा सवाल है। लास्ट में कोनिक पॉइंट निकालते हैं, जो भी हमारे ऐसे से बनते थे कोनिक पॉइंट निकालते थे, ये भी सरल है। पासे के एक जोड़ी तीन बार बंटन ज्ञात कीजिए, ये बंटन वाला शायद हाँ हो जाता है, ठीक है, बंटन वाला हो जाएगा, अच्छा सवाल है। और का मान ज्ञात कीजिए, एक्स स्क्वायर है माइनस है, ठीक है, ऊपर नीचे सेम घात है, ठीक, तो फैक्टर करिएगा, नीचे सिंगल घात हो सकती है इसकी, और एक्स स्क्वायर पर पहले डिवाइड करके हम लोग सोल्यूशन कर सकते हैं, ये भी इजी है सवाल, कोई कठिन नहीं है। सिद्ध कीजिए संख्या कर बढ़े अनुपात आधार रूट तीन बटे तीन, ये कम कपड़ा लगेगा, ये तुम्हारा काय का है, ये हमारा अवकलन के अनुप्रयोग का सवाल है। आप भी से सरल कीजिए, ये तो आते ही है हमेशा, अच्छे हैं सवाल। सिद्ध कीजिए कि परवलय का सोलह बटे तीन उसका, ये भी सरल है। अवकल समीकरण को हल कीजिए, हमारा ये भी सरल है। और दिखाइए कि समतली हैं, दिखाइए कि रेखाएं एक ही तल पर हैं, ये भी हमारा सदिश का सवाल है, ठीक है। पेपर बहुत सिंपल है और अच्छा भी है, आप लोग अगर ट्राई करोगे तो लग सकता है, ठीक है। आ, ये जो पेपर है हम इसको खींच के कोशिश करेंगे कि अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल देंगे। Okay, thank you.